नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से financial adda यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस video में मैं शो करूंगा trading view dot Dhan dot co की वेबसाइट से आप कैसे TRADING VIEW में चार्ट को एनालाइज कर सकते हो और एनालाइज करने के साथ साथ ही आप अपना लिमिट ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। यानी मैं अब आपको सिखा रहा हूं कि अगर आप TRADING VIEW में अपना चार्ट एनालाइज कर रहे हो तो साथ के साथ लिमिट ऑर्डर कैसे प्लेस करना है, मैं आपको बिल्कुल लाइव डेमो करके दिखाऊंगा। तो यहां पे मैं शेयर का, शेयर को सर्च कर रहा हूं इंडियन ओवरसीज बैंक, और यहां पे मैंने इंडियन ओवरसीज बैंक क्लिक कर दिया और यहां पे चार्ट उसका ओपन हो गया है। अब जैसे चार्ट मेरे को लग रही है, चार्ट मेरे को शो कर रहे हैं कि मेरे को Indian Overseas Bank long term के लिए बाय करना चाहिए, तो मैं आपको सिखा रहा हूं कैसे लिमिट ऑर्डर डालना है। तो यहां पर आपके पास दो तीन ऑप्शन है, मैंने आपको लास्ट video में भी दिखाए थे कि यहां पर भी आप क्लिक करोगे तो ऑर्डर सेल का चला जाएगा, यहां पे क्लिक करोगे तो बाय का चला जाएगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप इस पे क्लिक करके मार्केट डेप्थ के बेसिस पे भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, नहीं तो ये वाला पैनल देख रहे हो ऑर्डर पैनल, इसको क्लिक करने के बाद आप अपना ऑर्डर डाल सकते हो। अब मैं आपको लिमिट ऑर्डर डालना सिखा रहा हूं, तो लिमिट ऑर्डर का मतलब है जिस प्राइस पे आप परचेज करना चाहते हो वो प्राइस आपको यहां डालना होगा। तो अभी जैसे यहां पर 16.25 चल रहा है, तो हम यहां पे लिमिट ऑर्डर पे डाल देंगे 16.20, यानी सोलह रुपए बीस पैसे में हमें ये शेयर खरीदना है। और यहाँ पे एक यूनिट और उसके बाद मेरे को यहाँ पे उसकी वैलिडिटी लिखनी है और यहाँ पे मेरे को बाय करना है और प्रोडक्ट टाइप में मेरे को यहाँ पे लिखना है कि इंट्राडे है या डिलीवरी, और मैं यहाँ पे डिलीवरी बाय कर रहा हूँ और स्टॉक को कुछ समय के लिए होल्ड करूंगा। तो यहाँ पे देखिए लिमिट ऑर्डर और मार्केट ऑर्डर में डिफरेंस की बात करूं, मार्केट का मतलब है जो भी बेस्ट प्राइस चल रहा होगा ना उस पर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। लिमिट का मतलब है कि अभी मार्केट में उसका प्राइस है जैसे फॉर एग्जांपल सिक्सटीन रुपीज, बट मैं उसको फिफ्टीन रुपीज में ही खरीदना चाहता हूं, ये लिमिट का मतलब है। और लिमिट का ऑर्डर पूरे दिन वैलिड रहता है, जब मार्केट बंद हो जाती है उससे पहले पहले अगर वो एग्जीक्यूट हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ एग्जीक्यूट तो वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहां पर मैंने आपके सामने प्राइस डाल दी है 16.20, मैं थोड़ा सा इसको चेंज करता हूं 16.25 डाल देता हूं और यहां पे एक यूनिट मैंने बाय कर लिया है और टुडे और डिलीवरी, और यहां पे मैं ऑर्डर अपना एग्जीक्यूट कर रहा हूं एक शेयर 16.25 रुपीज में, और मैंने अपना ऑर्डर डाल दिया और आपके सामने देखिए ऑर्डर सबमिटेड सक्सेसफुली और यहां पे एक शेयर के लिए रिक्वेस्ट चली गई है। अब चाहूं तो मैं अपने ऑर्डर सेक्शंस पे जाकर भी अपना यहां पर चेक कर सकता हूं कि क्या मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ या नहीं हुआ, और आपके सामने ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया है। तो देखिए बहुत ही ईजी है धन TRADING VIEW में, यानी trading view dot Dhan dot co में, कि आप अपने TRADING VIEW में चार्ट्स भी एनालाइज करो, साथ में आप लिमिट ऑर्डर भी यहां पे इजी वे में डाल सकते हो, बहुत ही इजी है। तो अभी तक अगर आपके पास धन का डीमैट अकाउंट नहीं है, लिंक में डिस्क्रिप्शन है, आप अभी जाइए डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है उससे क्लिक करिए और धन के साथ अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करिए और स्टार्ट करिए अपनी ट्रेडिंग इन, अ, stock market में। और अगर आपकी कोई क्वेरी है Dhan app से रिलेटेड, धन वेब प्लेटफॉर्म से या trading view dot Dhan dot co से किसी से रिलेटेड भी अगर आपकी धन से रिलेटेड कोई क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं जल्द से जल्द आपकी क्वेरी को सॉल्व करूंगा। आज की video के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। नमस्कार।